दोपहर के डेढ़ बज रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं नंदिता कुडेशिया हूं। तो Gujarat चुनाव में प्रचार के आखिरी दिन बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने जोर लगा दिया है और इस वक्त कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी अहमदाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, Gujarat के विकास पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं PM Modi थोड़ी देर पहले बनासकांठा में अंबाजी मंदिर में पूजा कर रहे थे।
किसी भी व्यापारी से आप पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे।
ये दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं।
तो ये इरेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी,
राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त जारी है, जिसमें वो बीजेपी के विकास की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि विकास नहीं हुआ है, विकास पर सवाल उठा रहे हैं राहुल गांधी।
इससे हम हटेंगे, किसानों को सपोर्ट करेंगे, युवाओं को एजुकेशन में रोजगार दिलाने में सपोर्ट करेंगे, हेल्थ केयर सिस्टम को मजबूत करेंगे। आखिरी बात।
ब्रह्म प्रकाश दुबे और अमित हमारे सहयोगी दोनों ही इस वक्त मंदिर में ही मौजूद हैं। अमित, क्या अपडेट है इस वक्त? क्या प्रधानमंत्री मोदी अंदर ही है? कितना वक्त लगेगा दर्शन करने में और बाहर निकलने में?
इस वक्त प्रधानमंत्री का काफिला लोगों के बीच से गुजरता हुआ।
तो प्रधानमंत्री मोदी का काफिला बाहर निकल रहा है। ब्रह्म, आपको अगर मेरी आवाज आ रही हो, क्या अपडेट है आपके पास?
बिल्कुल, देखिए मैं मुख्य दरवाजे के बाहर खड़ा हूं, मंदिर परिसर, मंदिर का जो मुख्य दरवाजा है, और पीएम का काफिला अब वापस आ रहा है। प्रधानमंत्री दर्शन करने के बाद निकल रहे हैं। हमारे कैमरा पर्सन शंकर मलिक आपको तस्वीरें दिखाएंगे। देखिए प्रधानमंत्री के काफिले के आगे आगे जो सिक्योरिटी की गाड़ियां चलती हैं वो अभी आपको दिख रही हैं नंदिता, और इसके पीछे प्रधानमंत्री का काफिला है। प्रधानमंत्री ने दर्शन किए हैं अंबा माता के, और इसके बाद आशीर्वाद लेने के बाद अब प्रधानमंत्री रवाना हो रहे हैं। आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है, Gujarat चुनाव प्रचार का।
बिल्कुल ब्रह्म, पीएम का काफिला वहां से निकल गया है, लेकिन अहम बात यह है कि राहुल गांधी साथ ही साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं जिसमें वो कई सवाल उठा रहे हैं।
और
हम चाहेंगे अगर लोग आपके पास मौजूद हो तो हम सीधे उनसे ही रिएक्शन चाहेंगे। राहुल गांधी ने कहा है कि Gujarat में मोदी ने भ्रष्टाचार पर बात करनी बंद कर दी है। हम चाहेंगे आप लोगों से पूछें कि हकीकत क्या है, वो क्या सोचते हैं इन आरोपों पर।
बिल, बिल्कुल देखिए नंदिता, आ, मैं लोगों से सवाल पूछता हूं जो राहुल गांधी और कांग्रेस उठा रही है, लेकिन मैं आपको साथ साथ तस्वीरें भी बता दूं कि राहुल गांधी, वो प्रधानमंत्री Narendra Modi का काफिला अभी मुख्य दरवाजे तक पहुंच रहा है, और जो आप तस्वीरें ये देख रही हैं अभी इसी सड़क से प्रधानमंत्री गुजरेंगे वापस। आप मुझे बताइए, क्या नाम हुआ?
शर्मा जी।
सी के शर्मा।
हाँ जी।
आप मुझे बताइए, कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी ने सवाल उठाए कि मोदी, Narendra Modi का विकास हवा हवाई है, Gujarat में जो sea-plane से उड़े हैं दिखावा है, ये हवा हवाई विकास है, क्या आप लोग मानते हैं?
अरे आप देख लो, वो तो खाली बातों में हवा आई है। यहाँ तो हम खुद देखते हैं और हम तो खुद उद्योगपति है। आज जो जीएसटी है कि नोटबंदी है, तो उसमें जीएसटी से हिसाब से सब इंस्पेक्टर राज खलास हो गया है और उसका रिजल्ट अब धीरे धीरे अब देखने मिलेगा।
जो आप ये उत्साह देख रहे हैं प्रधानमंत्री के लिए जो खड़ा हुआ है, ये कुछ लगता है असर भी डालेगा चुनाव में?
अरे यही डेवलपमेंट है, आप देख लो कितनी पब्लिक आ रही है, बिना बुलाए पब्लिक आ रही है। और ये।
और देखिए देखिए प्रधानमंत्री Narendra Modi देख सकते हैं, खुशी देख सकते हैं, और पब्लिक की जो खुशी है, जो उत्साह है, वो भी आप देख सकते हैं।
तो तो लोग ये कह रहे हैं कि
नाराज है, नौकरी नहीं मिली है, क्या ये वाकई में सच्चाई है या सिर्फ विपक्षियों का नारा है?
ये विपक्षियों का नारा है, वाकई में सच्चाई नहीं है ये।
हाँ।
या मोदी जी का, मोदी जो भी करते हैं सच्ची करते हैं, अच्छा है।
चलिए, कुछ ऑडियो प्रॉब्लम आ रहा है। अपने दर्शकों को बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी अंबाजी मंदिर में दर्शन करने के बाद निकल चुके हैं।
हिल है, वहाँ गब्बर हिल में प्रदक्षिणा है पूरे गब्बर की, और गब्बर के परिक्रमा में तीन किलोमीटर।
हमारे सहयोगी ब्रह्म वहां पर मौजूद हैं, लगातार लोगों से बात कर रहे हैं। राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उसमें उन्होंने तमाम सवाल उठाए हैं। आ, हम लोगों से सीधा यही सवाल लगातार पूछ रहे हैं। ब्रह्म, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं?
अब वो छह करोड़ काम।
अमित प्रकाश हमारे सहयोगी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश कर लेते हैं। अमित, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है?
यस, हिंदू के लिए ही बात करेगा वही देश पे राज करेगा, मेरा ऐसा मानना है।
सिग्नल्स आ रहे हैं वहां?
लेकिन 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 राहुल गांधी तो कह रहे हैं कि ये इन्होंने कुछ किया नहीं है, एक तरफा सिर्फ दिखावा करते हैं और लास्ट दिन आके उन्होंने लोगों के बीच अपना एक लॉलीपॉप पकड़ा दिया है।
तो किसी आंखें के डॉक्टर के पास जाके और आंखें चेक करानी चाहिए।
लॉलीपॉप तो उनको चूसना है क्योंकि वो वो अभी छोटे हैं, वो राहुल गांधी अभी बच्चा है, इसीलिए वो राहुल गांधी लॉलीपॉप चूसेगा वही चूसेगा, क्योंकि वो छोटा बच्चा है, उसको लॉलीपॉप ही दिखेगा।
तो अभी बच्चा है राहुल गांधी, तो अभी बच्चा है राहुल गांधी, तो अभी बच्चा है, इसीलिए उसका नाम पप्पू रखा हुआ है। वो तो
ये विकास क्या होता है उसके उसकी वो है ही नहीं, उसको मालूम ही नहीं है।
विकास का नहीं
विकास
करता है वो दिखता नहीं, दिखता है वो करता नहीं है। मोदी ऐसा मानस है, ऐसा मानस है। Modi Modi is our godfather.
जो इस देश में हिंदू हित की जो बात करेगा वही राज करेगा, ये सच बात है?
नहीं, वो ही नहीं, हिंदू नहीं नहीं वो तो स...
हिंदू की जो बात करेगा, हिंदू के हित की बात करेगा, ऐसा रहा।
नहीं, समान धर्म है। मोदी भी ऐसे हो ही नहीं सकता, हिंदू ऐसे उसमें मन में होती हो ही नहीं सकता। समान है सब, सब, सब समान है।
कांग्रेस के लीडर्स कह रहे हैं कि हवा हवाई है प्रधानमंत्री, आज आखिरी दिन हवाई जहाज में चढ़ गया है और लोगों को दिखा दिया कि बस दिखावे में जीते हैं, कुछ विकास नहीं किया है, ऐसा मानती है?
नहीं नहीं, ऐसा है उसका मन के मन, उसके मन में है, उसके
जी जी, क्या कह रही है?
उसके भ्रम है, वो उसके भ्रम है उसके मन में, ऐसा नहीं होते।
किसके मन में, किसके मन में भ्रम है?
जो वो सोचता है वो जैसे वो सोचता है ना उसे
राहुल गांधी कहते हैं एक तरफा विकास किया है, मोदी ने कुछ नहीं किया Gujarat के लिए, देश के लिए, सिर्फ हवा हवाई बातें की हैं।
देश नहीं नहीं देश के लिए, देश है वो गलत है, वो तो
एक ये एकदम गलत बात है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो रोड नहीं थे, रास्ते नहीं थे, इतने सालों से।
वो उसके वो उसके दूसरी दोस्ती का सुनो, दोस्ती का सुनो, मोदी जी ने क्या किया है वो।
ए, एक मिनट एक मिनट भाई, एक मिनट बात कर रहे हैं।
अमित, आपको मेरी आवाज मिल रही है? एक और सवाल राहुल गांधी ने यह भी उठाया है कि खाली बड़े लोगों का विकास हुआ है, वहां पर आम जनता का जमीनी स्तर पर विकास नहीं हुआ है।
स्कूल कॉलेज जा रहे थे, रोड रास्ते खराब रोड पे जा रहे थे। आज हम इतने फोर ट्रैक बन रहे हैं, टू ट्रैक बन रहे हैं और इतना हो रहा है कि आज हर लोग एक इंटरनेट का यूज़ करना चाहते हैं, जिससे पूरा ग्लोबल को एक हाथ में लेके लोग खड़े हैं। मोबाइल के द्वारा सारे इंफॉर्मेशन लेते हैं, कुछ भी गलत होता है सही होता है उनको पहले मीडिया से पता चलता है। यानी कि मोदी जी ने जो काम किया है वो क्या किया है कि इंडिया को लेवल में ला रहे हैं इंटरनेशनल कंट्रियों के सामने।
आज मोदी जी यहाँ दर्शन कर रहे थे और अहमदाबाद में राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे हैं कि हवा हवाई नेता है वो।
हाँ, राहुल गांधी वो, वो उनका जो नहीं दिखा दिखावा नहीं है। अंबाजी मंदिर है, ये शक्तिपीठ है, ये ये शक्तिपीठ है। यहाँ जो आता है उसका काम जरूर होता है, मनोकामना पूर्ण होती है। ये कोई किसी का नहीं, राहुल गांधी भी आ सकते हैं, इंदिरा गांधी भी आई थी, सब आए हुए हैं यहाँ पे।
वो ये कह रहे हैं कि एक तरफा विकास की बात करते हैं और प्रधानमंत्री सिर्फ हवाई जहाज में चढ़ के आके और नाटक करके लोगों के बीच जा रहे हैं।
देखो, बड़ा पीएम है तो उनका इतना तो होना ही चाहिए कि उनका सबसे ऊपर की पोस्ट है, तो उनको हेलीकॉप्टर में आके क्यों, अपना अपना देश इतना आगे है, इसका इससे पता चल रहा है कि हमारे पीएम का स्टैंडर्ड कितना हाई है।
हाँ, हमको हम हम तो हमें आशीर्वाद देते हैं कि मोदी सदाए रहे। बस बस। अम्बा अम्बा माँ का अम्बा माँ का हाथ उनका सिर पर रहे।
जरूरी है
इधर आओ, इधर आओ।
ये दिखाना। हाँ
Zee News पर आएगा।
बोलिए सर।
तो आपने बोला Zee News राष्ट्रवादी Channel है हमारा।
हाँ सर,
हाँ, अरे लो हमारा खूब इंटरव्यू लो सबका।
Gujarat के माननीय श्री Narendra Modi जो अभी आज Prime Minister है दिल्ली के अंदर, Gujarat के अंदर इतना ज़्यादा विकास हुआ है कि कल्पना ना कर सकते।
लेकिन राहुल गांधी तो कह रहे हैं विकास हुआ ही नहीं है।
राहुल गांधी पागल हो चुके हैं और पैंसठ साल में उन लोगों ने कुछ किया नहीं देश को बर्बाद करने के साथ, और आदिवासी विस्तार में आदिवासी को आदिवासी रहने दिया है, उनका कोई विकास हुआ नहीं।
प्रधानमंत्री
क्या किया है Narendra Modi ने विकास के नाम पे, बताइए जरा।
Narendra Modi ने विकास के नाम पे पूरे Gujarat का विकास, उसके साथ पूरे भारत का भी विकास हो रहा है पूरे देश के अंदर।
रोड है, लाइन है, पाइप है, सब किया है।
वो तो ऑलरेडी बाईस साल पहले से हो चुका था Gujarat का विकास, अब पूरा भारत का विकास होने विकास होने जा रहा है और मोदी के साथ है पूरा भारत। और
और साथ में रहेगा।
कांग्रेस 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 के तमाम लीडर्स ये कहते हैं कि सिर्फ बयानबाजी पे चुनाव जीतना चाहते हैं, अलग अलग बातें
और
नहीं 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 नहीं
करते हैं, विकास की बात।
अब वन सेकंड वन सेकंड, आज की तारीख में कांग्रेस के अंदर कोई लीडर है नहीं,
तो अमित प्रकाश वहां पर मौजूद हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं और लोगों का जवाब आप सुन सकते हैं।
के अंदर सफाया हो चुका है कुछ जगह पर।
लोग सीधा राहुल गांधी को जवाब दे रहे हैं। अध्यक्ष बनाए जाने के बाद राहुल गांधी ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उसमें उन्होंने सवाल उठाए हैं। जनता यहाँ खड़ी है और जनता उनको सीधे जवाब दे रही है कि राहुल गांधी को विकास दिखाई नहीं देता, मोदी ने हर तबके का विकास किया है। प्रधानमंत्री मोदी कुछ वक्त पहले अंबा माता के मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुंचे थे और वहीं राहुल गांधी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। सीधे आपको सुनाते हैं राहुल गांधी क्या कह रहे हैं।
जिस प्रकार मणिशंकर जी ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में बोला, वो मोदी जी हैं, मगर वो हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री भी हैं। मैंने बात क्लियर कर दी है कि इसको मैं टॉलरेट नहीं करने वाला हूं और आपने एक्शन, आप सबको एक्शन दिख गया। जिस प्रकार से Narendra Modi जी ने मनमोहन सिंह जी के बारे में बात की, वो भी एक्सेप्टेबल नहीं है। मनमोहन सिंह जी भी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री रहे हैं और मनमोहन सिंह जी ने हिंदुस्तान के लिए काम किया है, कुर्बानी दी है। तो जिस प्रकार से मोदी जी ने उनके बारे में बोला, that is also not acceptable.
Uh, can we can't ask two questions because I have to give everybody a chance. Please don't mind. Janardhan ji has been asking.
Amba माता के दर्शन करने के बाद कुछ वक्त पहले प्रधानमंत्री मोदी Dharoi dam के लिए निकल चुके हैं और वहां से वो sea-plane में सवार होकर वापस साबरमती फ्रंट पहुंचेंगे। आपको बता दें कि आज Gujarat में चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। ये तस्वीरें हम आपको अंबाजी मंदिर के अंदर की दिखा रहे हैं, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने पूजा अर्चना की। कल रात उन्होंने ट्वीट कर ये जानकारी दी थी आज के कार्यक्रम के बारे में। उन्होंने कहा प्रधानमंत्री बनने के बाद वो यहाँ मंदिर में नहीं आ पाए हैं, इसीलिए आज वो यहाँ पर दर्शन करने पहुंचे हैं। आपको बता दें कि आज का जो पूरा कार्यक्रम प्रधानमंत्री मोदी का रहा है उसमें उन्होंने विकास पर जोर दिया है, चाहे वो sea-plane पर सवार होकर अंबाजी मंदिर तक पहुंचना हो या फिर खास तौर पर अंबाजी मंदिर का ही चुने जाना हो। वहां पर यह कहा जाता है कि मंदिर का विकास भी प्रधानमंत्री मोदी ने कराया है और sea-plane अपने आप में विकास की एक तस्वीर है, जो कि कुछ महीने बाद मोदी कहते हैं कि आम जनता के लिए भी खोल दिया जाएगा sea-plane से सफर करना। तो आज आखिरी दिन है और अपना कहा जाता है कि बेस्ट दांव खेला है प्रधानमंत्री मोदी ने Gujarat चुनाव से पहले। खबरें लगातार जारी हैं, एक ब्रेक हम लेते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।